ए राजुए खड़ा हो जाओ रे ये बताओ कि तुम्रे बगल में जो मनोजवा बैठा हुआ है वो क्या है पूलिंग की इस्दिरलिंग ये सर ये तो 100% पूलिंग है सार हम तो इसका नुन्नी भी देखे हुए है अचा ठीक है ठीक है ज्यादा बकैती न जाड़ो ये बताओ कि पंखा इस्दिरलिंग है कि पूलिंग सार पंखा अगर बजाच का है तो पूलिंग है और अगर उसा का है तो इस्दिरलिंग हुआ न सार वारे हो शियार है ये बताओ कि बहु वचन किसे कहते है सार जब बहु अपने ससुराल वालों को खरी खोटी सुनाती है तो उसे बहु बचन कहते हैं सार वाब बेटा बहु तागे जाएगा है चलिए बटा खुशी का ठिकाना ना रहा इस मुहावरे का क्या मतलब है सार खुशी नाम की लड़की रोज अपने बॉय फ्रेंड से छिप कर मिलती थी सार एक दिन उसके पपा ने उसको पकड लिया सार और उसकी खुब सुताई की इतना ही नहीं उसके पपा ने उसको घर से भी निकाल दिया सार आर अब वो बेचारी खुशी का कोई ठीकाना न रहा इसका यहीं मतलब है सार वाह वाह निनि वाह क्या खुब अर्थ बताया है वाह देख लीजिये सार टैलेंट तो खुब भरा हुआ है हमरे अंदर सार पर कभी घमंड नहीं न किये सार हाँ वो तो दिखी रहा है चलो यह बताओ कि दीपक क्या है संग्या है या सरवनाम है सार समझ में नहीं आया सार थोड़ा समझाईए न दीपक हमें रोशनी देता है दीपक हमें उजाला देता है दीपक हमें ज्योती भी देता है इन वाक्यों में दीपक क्या है इन वाक्यों से प्रतीत होता है कि दीपक एक दल्ला है जो लड़कियों की सप्लाई करता है